लगातार विवादों के बाद राजद एक बार फिर से अपने संगठन की ओर रुख कर रही है, खासतौर पर तब जब उपचुनाव सामने है। दोनों सीटों पर दाव ठोकने के बाद जब कांग्रेस ने भी अपनी तरफ से चाल चल दी, तो अब राजद को अपनी साख भी बचानी है और साथ-साथ नीतीश कुमार को करारी मात भी देनी है। इन परिस्थितियों में देखा जाए तो उपचुनाव का गणित काफ़ी बिगड़ चुका है, खासतौर पर राजद के पक्ष में। ऐसी स्थिति में जब कन्हैया, पप्पू यादव और खुद तेज प्रताप यादव कांग्रेस के साथ होंगे तो कहीं ना कहीं राजद के लिए आने वाला समय कठिनाइयों भरा होगा। लेकिन इन सब के बीच लालू यादव की वापसी Bihar में और इस उपचुनाव में उनका मौजूद रहना राजद के लिए एक सुखद खबर है। इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है। लालू यादव के आदेश पर Tejashwi यादव ने अभी-अभी विधायकों की एक इमरजेंसी बैठक बुलाई है। Bihar विधानसभा की दो सीटें, कुशेश्वर स्थान और तारापुर सीट पर होने वाले उपचुनाव को लेकर नेता प्रतिपक्ष ने शुक्रवार को यह बैठक बुलाई है। अपने सरकारी आवास 10 सर्कुलर रोड पर आरजेडी विधायकों और उच्च नेताओं के साथ बैठक का आह्वान किया गया है। आपको बता दें कि आरजेडी के प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी द्वारा हस्ताक्षरित सूची में 20 नाम शामिल थे, जिनमें लालू यादव का नाम था, लेकिन तेज प्रताप यादव का नाम गायब होने की वजह से तेज प्रताप यादव नाराज बताए जाते हैं। हालांकि आरजेडी के सूत्रों ने बताया कि सूची में उन्हीं लोगों का नाम शामिल किया गया है जिन्होंने अपनी सहमति दी और जिनसे सहमति नहीं मिल पाई उनका नाम इसमें नहीं रखा गया है। लेकिन इन सब के बीच कहीं ना कहीं तेज प्रताप यादव और कांग्रेस के नेताओं की मुलाकात ने राजद के लिए समस्याएं खड़ी कर दी है। ऐसे में बताया जा रहा है कि राजद कांग्रेस को लेकर भी कोई बड़ा फैसला अपने विधायकों के साथ कर सकती है। इन सभी के बीच इस तरह की बैठक बुलाना और ख़ास तौर पे उपचुनाव से तुरंत पहले राजद का एक मिशन मोड एहसास कराता है। आने वाले समय में लालू यादव किन परिस्थितियों में चुनाव प्रचार करते हैं, तेज प्रताप यादव का पूरा रोल क्या रहता है, इन सब पर हमारी नजर रहेगी। लेकिन फिलहाल आपकी नज़र Bharat Live पर होनी चाहिए। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।